यूपी, पंजाब, गोवा, मणिपुर, उत्तराखंड, पांच राज्यों में चुनाव। अक्सर कहा जाता है कि दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है। इस पर आज बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Jammu Kashmir BJP state president Ravinder Raina ji. Sir, JK news today में आपका स्वागत है। पांच राज्यों में चुनाव है, सबसे पहले तो यूपी में है, और जैसे कि मैंने कहा कि यूपी का जो, दिल्ली का जो रास्ता है वो यूपी से होकर गुजरता है। आपको वहाँ पर कंपेन के लिए बुलाया गया, तो क्या लोगों के मुद्दे रहे? और जैसे कि कहा जाता है कि आपकी फैन फॉलोइंग Jammu Kashmir में तो है ही है, अब यूपी में भी आपने अपना परचम लहराया है, कैंपेन के लिए आपको वहाँ पर बुलाया गया, क्या मुद्दे रहे आपके वहाँ पर?
बहुत बहुत धन्यवाद नीतू जी, आपने बिल्कुल सही फरमाया है और आपने अपने जो प्रारंभिक उद्बोधन में ये कहा कि दिल्ली पहुंचने का रास्ता लखनऊ से यानी उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में लोकसभा की 80 सीटें हैं और जब 2014 में म-, प्रधानमंत्री मोदी साहब प्रधानमंत्री बने और 2019 में भी दोबारा प्रधानमंत्री बने तो प्रचंड बहुमत के साथ उत्तर प्रदेश से भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई थी। और फिर हम सब जानते हैं कि 2017 में उत्तर प्रदेश में जब असेंबली के चुनाव हुए, लैंडस्लाइड विक्ट्री भारतीय जनता पार्टी की हुई, जिसके बाद योगी आदित्यनाथ जी वहाँ के मुख्यमंत्री बने थे। और जो पिछले 5 वर्षों में उत्तर प्रदेश के अंदर मोदी साहब ने और, अ, वहाँ योगी आदित्यनाथ जी ने काम किए हैं, ये उसी का परिणाम है कि आज पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी की ज़बरदस्त लहर है। उत्तर प्रदेश का बच्चा बच्चा आज भारतीय जनता पार्टी की जय जयकार कर रहा है। उत्तर प्रदेश के अंदर किसी ज़माने में गुंडा राज था, माफिया राज था, उगाही की जाती थी, मनमानी थी, माफिया लोगों का राज था। योगी आदित्यनाथ जी ने ये सब गुंडागर्दी यूपी के अंदर समाप्त की है। बड़े पैमाने पर उत्तर प्रदेश में डेवलपमेंट हुई है, बड़े-बड़े हाईवेज, ब्रिजेस, गांव-गांव में सड़कें और टूरिज्म के जो नए प्रोजेक्ट्स यूपी के अंदर डेवलप किए गए हैं, उससे यूपी की जनता बहुत खुश है। माननीय प्रधानमंत्री मोदी साहब ने जिस तरीके से पूरी देश की जनता के हित में गरीबों, मजदूरों, किसानों, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, महिला हो, पुरुष हो, समाज के हर वर्ग के लिए काम किया है, उससे एक बात स्पष्ट है कि मोदी साहब Jammu Kashmir के अंदर भी आपने देखा जिस प्रकार यहाँ के लोग भी मोदी साहब के हमेशा गुणगान करते हैं, क्योंकि मोदी साहब ने हर इंसान को साथ लेकर काम किया है। सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, इस मिशन के साथ मोदी साहब ने काम किया है। तो इसी प्रकार जैसे Jammu Kashmir के लोग मोदी साहब को अपने दिल में बसाते हैं, उसी प्रकार उत्तर प्रदेश के हर व्यक्ति के दिल में मोदी साहब बसते हैं। और जो योगी आदित्यनाथ जी ने जिस ईमानदारी के साथ और जिस दिलेरी के साथ और धाकड़ तरीके के साथ काम किया है, उसी का परिणाम है कि आज पूरे उत्तर प्रदेश में ज़बरदस्त भारतीय जनता पार्टी का डंका बज रहा है और प्रचंड बहुमत के साथ एक बार फिर योगी आदित्यनाथ जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे।
सर, आप वहाँ पर कंपेन के लिए गए थे यूपी में, तो वहाँ पर एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 को लेकर वहाँ के लोग उस समय कैसी वहाँ पर स्थिति बनी हुई?
देखिए, धारा 370 को लेकर पूरे देश के अंदर आपको याद होगा जब एक विधान एक प्रधान एक निशान, इसको लेकर जब आंदोलन हुआ था, श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी, पंडित प्रेमनाथ डोगरा साहब, महाराजा हरि सिंह बहादुर जी जैसे हमारे बड़े महापुरुषों ने आंदोलन किए और एक विधान एक प्रधान एक निशान को लेकर पूरे देश ने हमारा साथ दिया था। तो स्वाभाविक है उत्तर प्रदेश के लोग बहुत देशभक्त लोग हैं, वतन परस्त लोग हैं उत्तर प्रदेश के लोग, और यूपी के लोगों ने हमेशा देश का तिरंगा झंडा बुलंद किया है। यकीनन ये सारे कार्य जो राष्ट्रहित में मोदी साहब ने किए हैं उसका असर आपको वहाँ भी देखने को मिल रहा है।
एक तरफ योगी आदित्यनाथ और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, दूसरे तरफ विपक्ष के लोग, क्या लगता है कि यूपी में किसकी सरकार बनेगी?
देखिए, विपक्ष के लोग, यहाँ तक आपने अपोजिशन पार्टीज की बात की है उत्तर प्रदेश में, तो वहाँ आपने देखा होगा कि उत्तर प्रदेश में चाहे कांग्रेस पार्टी, किसी ज़माने में कांग्रेस का वहाँ बोलबाला होता था, लेकिन अब ये ज़माना आ गया कि गांधी खानदान की एक खानदानी सीट होती थी अमेठी और रायबरेली। अमेठी में श्री राहुल गांधी जी, उनकी जमानत जब्त हुई है। पिछली असेंबली सीटों में वहाँ के सारे एमएलएस बीजेपी के जीते और लोकसभा में स्मृति ईरानी जी ने राहुल गांधी जी को वहाँ पटखनी दी। और अखिलेश यादव हों या वहाँ प्रियंका गांधी जी बहुत ज़्यादा बयानबाजी कर रही हैं, लेकिन ये खाली हवा में है। अखिलेश यादव जब वहाँ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, पूरे यूपी के अंदर गुंडागर्दी होती थी, माफिया राज था।
ज़बरदस्ती लोगों से उगाही की जाती थी। इज्जतदार लोगों का उत्तर प्रदेश में रहना मुश्किल था। आज जब योगी आदित्यनाथ जी वहाँ मुख्यमंत्री हैं और केंद्र में माननीय प्रधानमंत्री मोदी साहब के आशीर्वाद से जिस प्रकार योगी जी ने काम किया है, आज उत्तर प्रदेश देश का एक रोल मॉडल बन रहा है। बहुत बड़ा उत्तर प्रदेश है। आप माँ गंगा के किनारे के जो घाट हैं, हरिद्वार से लेके आप प्रयागराज, काशी चले जाओ, आप पूरे गंगा नदी के किनारे देखेंगे एक बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है। आज जिस प्रकार उत्तर प्रदेश को विश्व पटल पर लाया गया है, सरयू नदी और अयोध्या नगरी का जिस प्रकार से विकास हुआ है, ये अपने आप में बहुत लाजवाब काम है। और आप देखेंगे कि इसके परिणाम उत्तर प्रदेश के चुनावों में आपको नजर आएंगे और प्रचंड बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में चुनाव जीतेगी और फिर से योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री बनेंगे। विपक्ष के लोग ये सिर्फ हवा हवाई, हवा में बातें करने वाले लोग हैं, इनका धरातल में कुछ नहीं है। दुनिया जानती है। अखिलेश यादव जी जब सत्ता में थे तो उन्होंने क्या किया। रही बात कांग्रेस की, तो कांग्रेस अब इतिहास के पन्नों में है, ग्राउंड में और धरातल में कोई कांग्रेस नहीं।
एक तरफ आपको Jammu Kashmir के फ्यूचर सीएम कैंडिडेट के तौर पर देखा जा रहा है और दूसरी तरफ आपको यूपी में कंपेन के लिए बुलाया गया, ये क्या संकेत है?
देखिए, पार्टी हमारी जहां ड्यूटी लगाती है हम जाते हैं। अभी हमारे लगभग सौ के करीब भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता पंजाब में कंपेन कर रहे हैं और उत्तराखंड में हमारे यहाँ के कुछ कार्यकर्ता गए हैं। इसी प्रकार जब बंगाल में चुनाव हुआ था तो हम गए थे। योगी आदित्यनाथ जी के साथ हमारा बहुत मधुर संबंध है और गोरखपुर, गोरखपुर जो पीठ है उसके वो पीठाधीश्वर भी हैं और मैं स्वयं भी एक धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति हूँ। और जब कभी हमें हमारे कार्यकर्ता कहीं याद करते हैं तो कार्यकर्ता बन के हम जाते हैं। और स्वाभाविक है, जब आप मेहनत करते हो और निस्वार्थ भाव से काम करते हो तो लोगों का आपको प्यार भी मिलता है, सम्मान भी मिलता है, लोग आपका इज्जत भी करते हैं। तो एक कार्यकर्ता के नाते से हम काम करते हैं। अभी फिर से मुझे लखनऊ, फैज़ाबाद, अयोध्या, इन क्षेत्रों में जहाँ जहाँ आगे भी याद किया जाएगा मैं ज़रूर समय दूंगा।
यहाँ आपने पंजाब की, पंजाब इलेक्शन की बात की है, तो अभी पंजाब इलेक्शन भी आने वाले हैं, जिसको लेकर वहाँ पर सीएम की नॉमिनेशंस भी आ चुकी हैं। कि पंजाब इलेक्शन को आप क्या कहें?
देखिए, पंजाब के अंदर भारतीय जनता पार्टी पहली बार अपने दम पर चुनाव लड़ रही है। इससे पहले हमारा गठबंधन वहाँ अकाली दल से होता था। अकाली दल हमारा बहुत पुराना एक सहयोगी मित्र दल था। श्रीमान प्रकाश सिंह बादल साहब, जिनका हम बहुत सम्मान करते हैं, बहुत सम्मानजनक नेता हैं, वो स्टॉलवर्ट पॉलिटिकल लीडर हैं देश के। उनके साथ हमारा सालों साल तक हमारा गठबंधन था। इस बार हम पहली बार अपने दम पर चुनाव लड़ रहे हैं और हमें उम्मीद है कि पंजाब में भारतीय जनता पार्टी अपने राजनीतिक संगठन को मजबूती देने में हम कामयाब होंगे। अभी तक तो हम 20, 22, 25 सीटों पर ही चुनाव लड़ते थे। इस बार हम 75 के आसपास सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं और मुझे विश्वास है कि पंजाब के अंदर भी भारतीय जनता पार्टी वहाँ कैप्टन अमरिंदर सिंह जी, जो वहाँ के एक बड़े पॉलिटिकल स्टार हैं, उनके पार्टी के साथ गठबंधन है और उसमें श्री एक ढींडसा जी हैं, उनकी भी एक पार्टी है और ढींडसा जी, कैप्टन अमरिंदर सिंह जी और भारतीय जनता पार्टी मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। और मुझे ये विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी और हमारे मित्र दल, सहयोगी दल वहाँ अच्छी परफॉर्मेंस करेंगे। रही बात कांग्रेस की, तो कांग्रेस में वहाँ बहुत ज़बरदस्त इनफाइटिंग है। शरेआम आप देख रहे हैं, पंजाब के जो मुख्यमंत्री हैं चरणजीत सिंह चन्नी जी और उनके जो वहाँ के अध्यक्ष हैं कांग्रेस के नवजोत सिंह सिद्धू जी, उनमें आपस में ज़बरदस्त लड़ाई है, आपस में दरार है, आपस में तलवारें मयान से निकाल के तो एक दूसरे की गर्दनें उड़ाने के पीछे लगे हैं। तो कांग्रेस को कौन वोट देगा वहाँ? वहाँ मुझे लगता है कि मल्टी कॉर्नर कॉन्टेस्ट वहाँ, चूँकि अकाली दल भी है, केजरीवाल जी की भी पार्टी वहाँ चुनाव लड़ रही और भारतीय जनता पार्टी गठबंधन भी है, तो मुझे लगता है कि मल्टी कॉर्नर कॉन्टेस्ट इस बार पंजाब में देखने को मिलेगा।
बाकी पांच, मतलब ये तो थे आपने यूपी और पंजाब के बारे में बताया, बाकी तीन राज्यों के बारे में आप क्या सोचते हैं कि वहाँ पर किसकी सरकार, किसका बहुमत से ज़्यादा आएगी?
देखिए, गोवा जो है वहाँ भी भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। गोवा में बीजेपी की, वहाँ के मुख्यमंत्री भी मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, हमने इकट्ठे युवा मोर्चा में काम किया हुआ है और मुझे विश्वास है और बहुत तेज़ तरार युवा नेता हैं और गोवा में एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी की जीत होगी। और उसी तरह मणिपुर, मणिपुर में भी भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री उन्होंने ठाकुर जी ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है और वो सबको साथ लेके चले हैं। मणिपुर में भी हम जीतेंगे। उत्तराखंड में भी हमारे पास एक युवा नेता मुख्यमंत्री हैं श्रीमान पुष्कर सिंह धामी जी, और सौभाग्य से ये युवा मोर्चा में मेरे सीनियर थे पुष्कर सिंह धामी जी, और गोवा के मुख्यमंत्री तो हम कलीग थे, और ये दोनों बहुत ही मेहनती हैं। मणिपुर के मुख्यमंत्री भी बहुत कर्मठ हैं, फौजी हैं रिटायर्ड, और ईमानदारी से उन्होंने भी काम किया। रही बात योगी आदित्यनाथ जी की, तो सारी दुनिया उनकी जय जयकार करती है। जैसे पूरे देश भर में मोदी मोदी होता है तो यूपी में योगी योगी होता है। इसलिए पांच में से चार राज्यों में आप नोट करके रखिए, जिस दिन रिजल्ट निकलेगा दस मार्च को ज़रूर याद करिएगा उस दिन भी, पांच में से चार स्टेट्स में भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड बहुमत के साथ जीत होगी, लैंडस्लाइड विक्ट्री होगी बीजेपी की। और रही बात पंजाब की, तो मैंने पहले ही कहा कि पहली बार भारतीय जनता पार्टी अपने दम से चुनाव लड़ रही है और पंजाब में हमारा संगठन विस्तार जो हम करना चाहते हैं वो बहुत मजबूत होगा। वोट परसेंटेज पंजाब में सीटों के साथ साथ हमें सीटें भी मिलेंगी और हमारा वोट परसेंटेज भी पंजाब में पहले से तीन या चार गुना अधिक बढ़ेगा, ऐसा मुझे विश्वास है और ये भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत शुभ संकेत होगा।
कल डीलिमिटेशन मेंबर डीलिमिटेशन कमीशन के मेंबर्स ने अपनी अ, जो ड्राफ्ट रिपोर्ट है वो शेयर की है पार्लियामेंट मेंबर्स के साथ, तो क्या लगता है आने वाले समय में कब तक Jammu Kashmir में चुनाव देखे जाएंगे?
देखिए, माननीय प्रधानमंत्री मोदी साहब ने पहले ही कहा है कि Jammu Kashmir में विधानसभा का जब गठन हो जाएगा, यहाँ जब डिलिमिटेशन कमीशन अपनी कार्रवाई पूरी कर देगा, यहाँ नब्बे सीटों की विधानसभा होगी, जब सीटों का परिसीमन हो जाएगा उसके बाद Jammu Kashmir में जल्द चुनाव होंगे। मुझे विश्वास है कि जैसा कि आपने कहा कि डिलिमिटेशन कमीशन ने अपने एसोसिएट मेंबर्स, जो मेंबर पार्लियामेंट हैं, ऑनरेबल मेंबर पार्लियामेंट, उनको अपनी रिपोर्ट्स एक की ड्राफ्ट रिपोर्ट दी है और चौदह फरवरी तक मेंबर पार्लियामेंट्स ने अपने सजेशंस, अपने ऑब्जेक्शंस या जो भी सुझाव हैं वो कमीशन को देने हैं। उसके बाद इस रिपोर्ट को पब्लिक डोमेन में लाया जाएगा, फिर जनता से भी सुझाव मांगे जाएंगे और उसके बाद ये फाइनल ड्राफ्ट इस रिपोर्ट का आएगा। और इस रिपोर्ट का फाइनल ड्राफ्ट आने के बाद आप देखेंगे कि जैसा कि हमारे गृह मंत्री अमित शाह साहब ने कहा है, Jammu Kashmir में भी चुनाव होंगे और यहाँ भी चुनी हुई सरकार होगी और चुना हुआ मुख्यमंत्री होगा।
Jammu Kashmir में जब भी असेंबली चुनाव होंगे, क्या आप यूपी के सीएम Yogiadityanath जी को भी यहाँ पर कंपेन के लिए बुलाएंगे? जैसे
स्वाभाविक है, स्वाभाविक है। माननीय प्रधानमंत्री जी, माननीय गृह मंत्री जी और उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी हमारे बड़े स्टॉलवर्ट लीडर हैं। और इसी तरह जो अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री हैं, हरियाणा के मनोहर लाल जी, शिवराज सिंह चौहान जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, इसी प्रकार जो हमारे बड़े स्टॉलवर्ट लीडर्स हैं नीतीश कुमार जी जो बिहार के मुख्यमंत्री हैं, हमारे सहयोगी मित्र दल हैं, ज़रूर उनको भी यहाँ बुलाया जाएगा और वो आएंगे।
सर, एक ऑर्डर निकाला है कि 5 सितंबर 2019 को जो पब्लिक सर्विस कमीशन और एसएसबी को लेकर जो एडवर्टीजमेंट थी उन्हें रद्द कर दिया गया है। ये इन्हें रद्द करने के पीछे क्या कारण था?
देखिए, बहुत समय से यहाँ जो पोस्टें एडवर्टीजमेंट की गई थी उनके फॉर्म्स भरे गए, कुछ बच्चों ने रिटर्न भी क्लियर किए हैं, कुछ बच्चों ने जो है फिजिकल क्लियर किए हैं, कुछ एक का वाइवा रहता था और वो सारी नोटिफिकेशन के ज़रिए उसको रद्द कर दिया गया है। मुझे लगता है कि Jammu Kashmir के ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब को एक बार अपनी इस डिसीज़न को रिव्यू करना चाहिए, क्योंकि इससे आम जनमानस में, नौजवानों में रोष है। मुझे भी नौजवान मिलने के लिए आए, मैंने उनसे कहा है कि मैं स्वयं भी ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से बात करूंगा। वहीं जो एस आर ओ 43 है उसको भी रिव्यू करना चाहिए।
सर, JK News Today से बात करने के लिए धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ BJP state president Ravinder Raina ji, जिनका मानना है कि 5 राज्यों में से 4 राज्यों में बीजेपी प्रचंड बहुमत से आएगी और लैंडस्लाइडिंग विक्ट्री होगी। कैमरामैन सुरजीत सिंह के साथ मैं Neetu Singh, JK News Today, Jammu.